kya BSNL ki wapsi जो है सच में संभव है या फिर लोग जो है बाकी मामलों की तरह धीरे धीरे BSNL को भूल जाएंगे और फिर से जो है Jio-Airtel और वीआई को यूज करना शुरू कर देंगे। हम ऐसा इसलिए बोल रहे हैं कि जब भी हमारे देश में कोई टॉपिक ट्रेंडिंग में होता है तो लोग उसके ऊपर जो है काफ़ी ज़्यादा आक्रामक रहते हैं, लेकिन धीरे धीरे एक समय के बाद जो है लोग उस चीज़ों को भूल जाते हैं और जो चीज़ पहले चल रहा होता है वही चीज़ फिर से आगे कंटिन्यू होने लगता है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं कि क्या सच में जो है BSNL की वापसी संभव है या फिर ऐसे ही जो है कुछ दिन न्यूज में बना रहेगा और फिर जैसे पहले था वैसे ही शुरू हो जाएगा। इसीलिए आज के वीडियो का जो है हमने हेडिंग किया हुआ कि BSNL करेगा Jio-Airtel को बर्बाद, क्या ऐसा सच में होगा और BSNL का वापसी होगा या फिर एक जो है सिर्फ हवा बन करके रह जाएगा। एक चीज और देखिएगा, हम इसके ऊपर भी बात करने वाले हैं कि जिस तरीका से Jio, वीआई, एयरटेल मनमानी कर रहा है, इसके बावजूद भी जो है सरकार खामोश क्यों है? आखिर सरकार जो है इन लोगों के ऊपर एक्शन क्यों नहीं ले पा रही है? सरकार इन लोगों को इतना आज़ादी कैसे दे दी है कि ये लोग जब मर्जी कर रहा है प्राइस बढ़ा दे रहे हैं, और वो भी मामूली मामूली प्राइस नहीं बढ़ा रहे हैं, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, तीस परसेंट तक प्राइस बढ़ा रहे हैं, उसके बावजूद भी जो है सरकार शांत है। इसके साथ ये भी बात करेंगे कि हमारे इंडिया में जो है जितना भी टेलीकॉम कंपनी है उसमें किसका क्या हिस्सेदारी है, समझ रहे ना, ये सब कुछ के ऊपर जो है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो आइए शुरुआत जो है सबसे पहले हम कहीं ना कहीं BSNL से करते हैं। एक समय था जब BSNL का रुतबा जो है हमारे पूरे देश में चलता था, पूरे देश में जो है BSNL का डंका बजता था। और BSNL ही नहीं, BSNL के अलावा जो है बहुत सारा कंपनियां थी। उस समय जो है कंपटीशन मार्केट में काफी हाई लेवल का था, जिसके कारण प्राइस भी जो है एक लेवल में था। जैसे कि वोडाफोन हो गया, आइडिया हो गया, एयरसेल हो गया, टाटा डोकोमो हो गया, टेलीनॉर हो गया, एमटीएस हो गया, उसके अलावा जो है यूनिनॉर, टेलीनॉर, बहुत सारा कंपनी था। और उस समय में जो है मार्केट में कंपटीशन भी काफी हाई लेवल का था। लेकिन समय आता है, समय बदलता है, उसके बाद जियो का दौर आता है। और जियो का दौर आने के बाद सबसे पहले पूरे देशवासियों को जो है फ्री में जो है डाटा का आदत धराया गया। उस समय लोग जो है डाटा बहुत कम यूज़ करते थे, लेकिन जब आदत मिला तो धीरे धीरे बहुत सारा ऐप भी आ गया। जियो की तरफ से जो है जब लोगों को लग रहा था कि हम लोग मोबाइल में क्या यूज करें, तो धीरे धीरे समय देखते देखते जियो जो है काफ़ी सारे ऐप को बना दी कि भाई आप इस पर टाइम दीजिए, इस पर टाइम दीजिए, इस तरीका से जो आप धीरे धीरे अपना टाइम दे सकते हैं। और हम ऐसा नहीं कि जियो का शिकायत कर रहे हैं, हम इतना भी बोल सकते हैं कि अभी के दौर में जो जो डिजिटलाइजेशन हुआ है, ऑनलाइन के दौर में जो है जो हम लोग इतना आगे बढ़े हैं, इसके पीछे भी योगदान देखा जाए तो जियो का ही है। लेकिन जियो क्या किया है कि शुरू में जो है हम लोगों को फ्री खाने का आदत बना दिया, धीरे धीरे जब हमारा आदत बिगड़ गया तो फिर पैसा लेना शुरू कर दिया। और अब तो समय ऐसा आ गया है कि जब जितना मर्जी कर रहा उतना प्राइस बढ़ा दे रहा। और जियो ही नहीं, जियो के साथ साथ जो है एयरटेल भी यही काम कर रहा और साथ ही साथ वीआई भी यही काम कर रहा। और आज का दौर ऐसा आ चुका है कि जियो ऐसा कंपटीशन दिया कि जितना छोटा मोटा कंपनी सब था ये धीरे धीरे सारा बंद हो गया। और आज के दौर में देखा जाए तो एकदम गिना चुना कंपनी बच गया। अगर प्राइवेट कंपनी के बारे में बात करते तो जियो है, एयरटेल है, वीआई है। अगर वहीं जो है हम गवर्नमेंट कंपनी के बारे में बात करते हैं तो अभी के दौर में जो गवर्नमेंट कंपनी बच गया इसमें से जो है BSNL है और एमटीएनएल है, तो ये दोनों जो है लगभग ना के बराबर है। कुल मिला के देखा जाए तो यही तीनों का दबदबा जो है पूरा मार्केट में बना हुआ है। अब देखिए बात करते हैं, जब शुरू में जियो आता तो जियो के पास जो उतना टावर नहीं था और इतने कम समय में जो है पूरे भारत में टावर लगा देना भी कोई आसान काम नहीं था। तो जियो क्या किया कि BSNL का टावर यूज किया, उसके ऊपर अपना डिवाइस लगाया और BSNL को रेंट दिया। और आज देखिए जियो कहां से कहां पहुंच गया कि पूरे भारत में जो है जो भी टेलीकॉम कंपनी है उसमें लगभग 40 परसेंट से ज़्यादा हिस्सेदारी जो है अकेले जियो का बन चुका है, यानी पूरे कस्टमर में जो है 40 परसेंट पे कब्जा तो अकेले जियो का है। वहीं एयरटेल का बात करते हैं, ये सब कुछ डाटा हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। और देखिए BSNL का क्या स्थिति बना कि गवर्नमेंट होने के कारण और सरकार कहीं ना कहीं इसके ऊपर ध्यान नहीं दी, जिसके वजह से जो है डे बाई डे BSNL नीचे चला गया। और आज का दौर ऐसा है कि पूरे देश में अगर हम फोर के बारे में भी बात करते हैं तो जियो का सॉरी BSNL का जो है सही से फोर भी नहीं है। और जरा सोच करके देखिए कि आज के 5G के दौर में हम लोग 6G का इंतजार कर रहे हैं और अभी BSNL जो है 4G भी सही से नहीं पकड़ रहा, तो जाहिर सी बात है कि हम लोग BSNL का यूज नहीं कर पाएंगे। और जब मार्केट में कंपटीशन कम हो जाता, सरकारी कंपनी धीरे धीरे कम हो जाएगी, तो जाहिर सी बात है कि प्राइवेट कंपनियों का मनमानी जो है धीरे धीरे बढ़ने लगता है। और कुछ ऐसा ही हुआ कि जो भी जो है गवर्नमेंट कंपनी है उनको धीरे धीरे डाउन कर दिया गया, जिसकी वजह से प्राइवेट कंपनी काफी ऊपर आई, अच्छा सुविधा दी और धीरे धीरे कस्टमर को जो है अपने चंगुल में फंसा करके और आज जो है मनमानी पैसा ले रही है। इसके बावजूद भी जो है मोदी सरकार शांत है। देखिए हम इतना मानते हैं कि प्राइवेट कंपनी जो है कोई भी प्राइस बढ़ाता तो ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट उस पर एक्शन नहीं ले सकता, क्योंकि कोई भी चीज जो है गवर्नमेंट के दायरे में ही आता है और इतना आज़ादी किसी को नहीं मिलना चाहिए कि जब मर्जी करे तब आप प्राइस को बढ़ा ले। ये चीज अगर ऐसा होता है तो फिर ये जो है एक तरीका से देखा जाए तो ये मनमानी हो जाएगा, समझ रहे ना। तो मोदी सरकार भी इस पर शांत है। बाकी आप comment करके बताइएगा कि मोदी सरकार जो है शांत क्यों है और मोदी सरकार को इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए या नहीं। अभी के समय में अगर हम बात करते हैं तो इंडिया में जितना भी टेलीकॉम कंपनी है कुल मिलाकर के जो है एक दो तीन चार पांच, टोटल पांच कंपनी है। इस पांच कंपनी में जो है तीन कंपनी प्राइवेट है और दो कंपनी जो है आपका गवर्नमेंट है। एक BSNL है, दूसरा एमटीएनएल है। बहुत सारे लोग होंगे जो एमटीएनएल का नाम तक नहीं जानते होंगे, कारण है कि इसके पास कुछ है ही नहीं, सही से कुछ है ही नहीं तो इसका नाम कौन जानेगा, समझ रहे ना। अब हम बात करते हैं रिलायंस जियो का, तो इसके पास जो है हमारे पूरे कंट्री का जो है 459.81 मिलियन जो है सब्सक्राइबर्स है, यानी कि यूजर्स है। अगर परसेंटेज में बात करते हैं तो पूरा जो पॉपुलेशन हमारे कंट्री का है जो कहीं ना कहीं आ, किसी भी कंपनी का सिम यूज करता है तो 100 परसेंट में जो है रिलायंस जियो का जो है अकेले 40.48 परसेंट पे जो है कब्जा है, इतने सारे लोगों पे। यानी इतना मान लीजिए कि 100 लोगों का अगर हम बात कर रहे हैं तो उसमें 40 से ज्यादा लोगों पे जो है अकेले जो है जियो का कब्जा है, यानी 100 में जो है 40 से ज्यादा लोग जो है अकेले जियो का सिम यूज करते हैं। वहीं एयरटेल का बात करते हैं तो 33.13 परसेंट है, यानी 100 में 33 लोग से ज्यादा इसमें है। वोडाफोन में जो है वोडाफोन आइडिया यानी वीआई, इसमें 18 परसेंट से ज्यादा लोग है। BSNL में है 7.46 परसेंट यानी साढ़े सात परसेंट से भी कम लोग हैं और एमटीएनएल तो लगता है कि भाई सौ में एक भी नहीं है, समझ रहे ना, जीरो पॉइंट वन सिक्स डाटा बढ़ेगा तो कुछ लोग मिल जाएगा, लेकिन सौ का बात करते हैं तो उसमें एक भी एमटीएनएल में आने वाला नहीं है। तो जरा सोच करके देखिए कि ये दोनों कंपनी को अगर मिला दिया जाता है, ये दोनों कंपनी को अगर हम लोग इसमें मिला देते हैं, हाँ इसमें जो है BSNL और एमटीएनएल अगर हम लोग दोनों को मिला देते हैं तो दोनों को मिलाने के बावजूद भी जो है सौ में आठ लोग भी पूरा नहीं हो पा रहे हैं। बाकी जो है यानी सौ में आठ लोग जो है BSNL और एमटीएनएल में नहीं है, यानी बानवे से ज़्यादा लोग जो है कहीं ना कहीं प्राइवेट कंपनी में है। तो जरा सोच करके देखिए कि हंड्रेड में जहां पे बानवे परसेंट लोग जो है प्राइवेट कंपनी के ऊपर डिपेंडेंट है और एट परसेंट से भी कम लोग जो है गवर्नमेंट कंपनी के ऊपर डिपेंडेंट है, तो बताइए वहां पे प्राइवेट कंपनी का मनमानी बढ़ेगा या फिर नहीं बढ़ेगा। तो यही कारण है कि आज जियो जो है, एयरटेल है और वीआई जो है मनमानी अपने दाम को बढ़ा रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी जो है कुछ कर नहीं पा रहे हैं। और जाहिर सी बात है कि कस्टमर के मन में तो मजबूरी है, हम लोग क्या करेंगे। मान लेते हैं कि हम लोग जो अपने सिम को पोर्ट करके BSNL में चले भी जाते हैं तो BSNL में नेट नहीं चलेगा, सही से बात नहीं होगा, फोर जी भी नहीं है, फाइव जी तो दूर का बात है, हम अपने काम को नहीं कर पाएंगे। और जब हम अपने काम को नहीं कर पाएंगे तो फिर मजबूरी में जो है हमको कहीं ना कहीं Jio-Airtel और वीआई में आना ही पड़ेगा। इसलिए कुल मिलाकर के देखा जाए तो इस मामले में कोई एक्शन अगर लेगा तो सरकार ही एक्शन लेगी। बाकी हम लोग इतना कर सकते हैं कि आवाज़ उठा सकते हैं। आप लोग जो है वीडियो को शेयर कीजिए और साथ ही साथ comment करके बताइए कि आपको जो है क्या लगता है कि सरकार इस पर खामोश क्यों है। बाकी मिलते हैं ऐसे ही अगले वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।